वॉली बूट का ये खान परिवार बरबाद हो चुका है जी हाँ किसी भी सूपल स्टार की पतनी बहुत दुखी होगी तब ही उन्होंने ये दर्द अपना दिखाया है सोशल मीडिया पर परेसल इम्रान खान की पतनी अवंतिका मलिक ने सोशल मीडिया पर एक ऐसा पोस्ट किया है जो से हर कोई देखकर आश्चर्य चकीत है अवंतिका ने दर्द भरे लहजे में लिखा है हम कर्ज में डूप चुके हैं हम अब बरबाद हो गये हैं जी हां अवंतिका वही अवंति मलिक के बीच करीब एक साल से चीज़ें ठीक ठाप नहीं चल रही हैं दोनों के रिलेशन्शिप शादी और डिवोस की खबरें सुर्ख्यों में रहे हाल ही में अवंतिका मलिक ने एक अजीबो गरीब पोस्ट लिखी जुसमें उन्होंने डिवोर्स और इम्रान खान संग अलग होने की बात को लगभग सही खरार दिया अवंतिका मलिक लिखती हैं ये सीरियस सचाई है शादी मुश्किल होती है डिवोर्स भी मुश्किल होता है खुद के लिए मुश्किलें चुने मोटापे की समस्या मुश्किल भरी होती है फिट रहना भी आसान नहीं होता इतना करना भी मुश्किल होता है खुद के लिए मुश्किल चुने जंदगी कभी आसान नहीं होती हमीशा मुश्किलों भरी होती है लेकिन हम मुश्किल को चुन सकते हैं इसलिए खुद के लिए चालाकी से चीजें चुने अवंतिका मलिक ने ये कबिता देवन ब्रांग की कुछ समय पहले खबर आई थी कि इमरान खान अपने करियर को लेकर थोड़ी चिंतित थे जिसके चलती वो चड़चड़े रहने लगे थे आए दिन इनके और अवंतिका मलिक के बीच लड़ाई जगड़े होते रहते थे जिसका बुरा असर बेटी इमारा पर पढ़ रहा था फिल्म कटी बटी के फ्लॉफ होने के बाद इमरान को कहीं काम नहीं मिल रहा था चार साल तक इमरान घर पर बैठे रहे धीरे धीरे इनकी सेविंग भी खत्म होने लगी वो दरसल डिरेक्शन में अपनी किसमत आजमा रहे थे लेकिन ऐसा नहीं हो पाया इस बार अवंतिका ने इस पोस्ट में अपने मुश्किल वक्त के बारे में बात की है अवंतिका ने अपने पोस्ट में लिखा है शादे भी कठीन है और तालाग भी आप अपनी कठीन चीज खुद चुन सकते हैं इसके साथ अवंतिका ने जन्दगी के और भी कई कठीन हा दो इस सब्द के बाद से कयास लगाए जा रहे हैं कि दोनों के रिष्टे अब तक ठीक नहीं है अवंतिका पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर रही हैं उनके तमाम पोस्ट से ही इमरान खान के साथ रिष्टे पर चर्चाएं होती हैं दोनों की एक बेट है कि अवंतिका का दर्द सोशल मीडिया पर कभी कबार छलक पड़ता है अवंतिका के दर्द से कितने दुखें आप जरूर बताएं धेर सारे कमेंट करें और देखते रहें वेग स्क्रीन सब्सक्राइब करें और वेल आइकन जरूर दबाएं